Hello everyone, welcome to Vardhanam Academy. इस समय हम लोग डिस्कस कर रहे हैं इंग्लिश में जो वोकैब का एक ऑर्डर होता है, अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर्ड ये हमारी वोकैबुलरी है जिसमें हमने लेटर ए से स्टार्ट किया है और इस पे हम वन बाय वन करके काफ़ी सारे वर्ड्स हैं जो कर चुके हैं और काफ़ी सारे वर्ड्स हैं जो कि अभी हम आज करेंगे। तो एक सीरीज़ है ये प्रॉपरली जिसमें हम लोग जो है वो लेटर ए से लेकर के ए में इतने जो भी वर्ड्स पूछे जाते हैं एग्जाम्स में और जो एक्सपेक्टेड वर्ड्स है उन सारे वर्ड्स को एक साथ मैं पढ़ा रहा हूँ, जहाँ पे आपको वर्ड का मीनिंग भी पता चलेगा और इसके साथ साथ में उसके सिनोनिम्स और एंटोनिम्स भी आप जान पाएंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं आज यहाँ की क्लास को। सबसे पहला वर्ड जो आपके लिए आज की क्लास से है वो है एनाल्जेसिक। तो इस शब्द को जरा आप ध्यान से देखें, इस वर्ड का मतलब क्या है, ये है एनाल्जेसिक। ठीक है, अब देखिए एनाल्जेसिक होता क्या है। सबसे पहले चीज, a medication that causes drowsiness, a medication that reduces pain, a medication that causes inflammation और a medication that reduces fever। ध्यान दीजिएगा कि ये जो है एक ऐसा मेडिसिन होता है जो ये आपके पेन को रिलीफ करता है, मतलब जो पेन होता है, जो तकलीफ होती है, जो दर्द होता है, उसमें रिलीफ देता है। बेसिकली लोकल ऑइंटमेंट की तरह होता है कि मान लीजिए आपको हाथ में कहीं पे पेन हो रहा है और आपने उसको लगा लिया, तो आपको लगाने के बाद उस जगह पे सुन्न ऐसा महसूस होगा, आप उस जगह पे ज़्यादा दर्द को महसूस नहीं करेंगे। बेसिकली देखिए तो जो क्रिकेटर्स वगैरह होते हैं, ये जब रास्ते ये जब खेल रहे होते हैं और फिर आ, कहीं पर इन्हें कोई दिक्कत हो जाती है, कभी हाथ में बॉल लग जाती है, कभी पैर में बॉल लग जाती है, तो उस समय जो है इस तरह के ट्रीटमेंट का यूज किया जाता है। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में इस वर्ड को पूछा जा सकता है। ठीक है, तो a medication that reduces pain. Which of the following is an example of analgesic पूछना क्या एग्जाम्पल हो सकता है। तो पेन रिलीफ देखिए पेनिसिलिन नहीं होता, ये एंटीबायोटिक है, इंसुलिन डायबिटिक वालों के लिए होता है, ये कैफीन लिखा है, आपके पास आंसर क्या बनेगा, आइबुप्रोफेन हो जाएगा, जो कि हम जिसको बेसिकली ये बहुत एक दवा रेड कलर की पहले आती थी और ये जो रेड कलर की दवा थी इसको खाने से बहुत ज़्यादा आराम मिलता था, तो ब्रूफिन इस दवा को हम लोग बोलते थे सिंपल लैंग्वेज में। तो अभी यहाँ पे ये वर्ड है जो कि इसके लिए बेहतर शब्द है। ठीक है, तो अभी आपने समझ लिया what is analgesic and what can be the example of this word. ठीक है, नाउ आपसे सेकंड वर्ड जो आपसे पूछा गया है कि what is mean by the word affected. तो देखिए यहाँ पर पहले ही शब्द में आ गया है अफेक्टेड, यानी कि प्रभावित। ठीक है, तो अफेक्ट वर्ड होता है बेसिकली जो वर्ड होता है, तो यहाँ नहीं, यहाँ पे दो शब्द होते हैं हमारे पास, एक होता है इफेक्ट और एक होता है अफेक्ट। ठीक है, तो ये जो इफेक्ट शब्द है आपका वो जो है वो आपका प्रभाव, इसका अर्थ होता है, ये नाउन फॉर्म है और ये इसका वर्ब फॉर्म होता है, यानी इसका मतलब ही होता है प्रभावित करना, ठीक है। क्या मतलब होता है? प्रभावित करना। और अगर कोई प्रभावित हो जाए तो इसके लिए थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं हम लोग, तो हो जाएगा क्या? अफेक्टेड, यानी किसी चीज से प्रभावित होने के बाद का जो रिजल्ट है उसको हम लोग बोलते हैं क्या? अफेक्टेड। तो यहाँ पर शब्द देखिए क्या हो सकता है, अ कैरेक्टरिस्टिक और क्वालिटी that is natural और इनहेरिटेंट। क्या वो नेचुरल है? नहीं, नेचुरल नहीं है। आप देखें क्या वो इन्फ्लुएंस और मैनिपुलेटेड है इमोशनली? हाँ, इन्फ्लुएंस हो सकता है, हमने कहा प्रभावित हो सकता है, या फिर हो सकता है वो मैनिपुलेटेड हो, ये भी हो सकता है। फिजिकल और मेंटल एलिमेंट नहीं होता। एलिमेंट का मतलब दुख, तकलीफ, पीड़ा ही होता है। एलिमेंट का मतलब दुख, तकलीफ और पीड़ा ही होता है। आंसर देखिए यहाँ पे इन्फ्लुएंस्ड और मैनिपुलेटेड आंसर हो सकता है। कॉन्शियस एफर्ट टू डिसीव, और ऐसा कुछ नहीं, हम किसी को भी धोखा देने नहीं जा रहे हैं। याद रखिएगा कि सिंपल वर्ड है तो इसको एज it is आप याद कर सकते हैं। अफेक्ट से याद रखिएगा, इफेक्ट, अफेक्ट, अफेक्टेड, ऐसे याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड आपके पास क्या है? एंटोनिम पूछा जा रहा है अफेक्टेड का। तो एक तरफ देख रहे हैं आपकी कोई चीज प्रभावित होने के बाद उसका आउटकम सामने आ रहा है, तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर प्रभावित जब ना हो तो वो एग्जैजरेटेड नहीं होगा, वो इनसिंसियर नहीं होगा, वो ऑस्टेंटेशियस नहीं होगा, वो जेन्युइन होगा। इस वर्ड को मैंने बहुत, अ, क्लियरली आपने इस वर्ड को समझना है। ऑस्टेंटेशन वर्ड होता है ये, ऑस्टेंटेट करना, तो ऑस्टेंटेशन का मतलब ही होता है दिखावा करना, ठीक है। ऑस्टेंटेशन मतलब क्या होता है? दिखावा करना, यानी कि हमारे पास हो या ना हो हम दिखाते हैं, और हमारे समाज की ऐसी मानसिकता ही है कि जिस मानसिकता में हमको दिखावा करना पड़ता है, अच्छे कपड़े पहनना, अच्छे शूज पहनना, अच्छी घड़ी पहनना, और फाइनली हम देखते हैं इन सब के बीच में कि हम एक दिखावा कर रहे हैं, अंदर से कुछ नहीं है, इसी को बोलते हैं ऑस्टेंटेशन। और अगर कोई व्यक्ति इस चीज से भरा हुआ है तो उस व्यक्ति को बोला जाएगा ऑस्टेंटेशियस, ठीक है, या ऑस्टेंटेशियस बोलेंगे उसको, ठीक है। एग्जैजरेट मतलब बढ़ा चढ़ा के बोलना, जैसे कि <coughs> आपने कहा कि खून की नदियां बह गई, तो खून की नदियां नहीं बहती हैं, ठीक है ना, लेकिन फिर भी आप ऐसा बोलते हैं बढ़ा चढ़ा के। अब जो बहुत ज्यादा बातें करना किसी के बारे में, बहुत बड़ी बड़ी बातें करना, उसको एग्जैजरेशन बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड आपके पास है इनसिंसियर, जैसा कि आप समझ सकते हैं, तो सिंसियर ना हो वो उसको इनसिंसियर बोला जाएगा। नेक्स्ट शब्द यहाँ पर देखिए, ये है आपके पास, जरा नेक्स्ट जो शब्द है आपके पास वो है अमलगामेट। अमलगामेट का मतलब होता है मिला देना। शब्द को बहुत ध्यान से पढ़िएगा। देखिए शब्द को पढ़ते समय ही अगर आपको फील आ जाए, अगर आपको वर्ड पढ़ते समय ही फील आ जाए, शब्द पढ़ते समय ही आपको फील आ जाए, तो आपसे वर्ड का मीनिंग अपने आप ही निकल आता है। क्योंकि वोकैब का एक पोर्शन ऐसा पोर्शन है कि जितना हम पढ़ेंगे वो सारा, ऐसा नहीं है कि कोई ना कोई शब्द हमें पता ना हो, हमें उसका हिंदी अर्थ पता ही होता है, उसको हम जानते हैं, सिर्फ उसको इंग्लिश में क्या कहते हैं हम ये नहीं जानते हैं। तो शब्द यहाँ पर है अमलगामेट, अमलगा, ठीक है। तो वर्ड पर ध्यान दीजिए, जो मिलगा क्या लिखा हुआ है, आ, फिर क्या लिखा है, आओ भाई मिलगा, ठीक है, यानी कि जो मिल गया, जो मिल गया है, जो मिल गया है उसे बोलेंगे अमलगा। और लास्ट में ए टी ई शब्द आया हुआ है, जिसको हमने आ, इसको ध्यान दीजिएगा, ये एक सफिक्स होता है और जो कि सफिक्स आपसे ये कहता है कि ये वर्ब है, यानी कि टू do, कुछ करने को बताएगा, टू एक्ट और टू do को बताने का जो काम करता है वो कौन करता है, अमलगामेट करता है। कौन करता है, अमलगामेट करता है, ठीक है। वर्ड समझ में आ गया? तो बताइए इस वर्ड का आंसर क्या होगा। To combined or unit to a form a mixture, to divide और सेपरेट। देखिए डिवाइड और सेपरेट की बात नहीं करेंगे, कमजोर करने की बात नहीं कर रहे, ऑब्सक्योर करने की बात नहीं कर रहे। ऑब्सक्योर का मतलब जो होता है किसी को अनक्लियर कर देना। तो आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, to combine or unit to form a mixture, ये वर्ड आपके लिए हो जाएगा क्योंकि आप मिक्स करके बनाते हो। और अमलगामेशन जो होता है वो मोस्टली केमिस्ट्री का एक पार्ट है। जिन लोगों ने केमिस्ट्री में केमिस्ट्री को उनका बैकग्राउंड रहा होगा वो जरूर इस वर्ड को बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। बाकी वर्ड याद रखने का तरीका बहुत सही है, अमलगा, अमिलगा, ठीक है, ऐसे याद रखिएगा। नेक्स्ट आपके पास क्या है कि आपसे पूछा रहा है एंटोनिम, तो जाहिर सी बात है जहां एक तरफ मिल गया है तो वहीं दूसरी तरफ आप अलग कर दो तो एंटोनिम हो जाएगा। मर्ज मतलब भी मिक्स करना होता है, कंपनीज एक दूसरे में मर्ज होती है। कंसोलिडेट करना मतलब एक साथ सॉलिड कर देना। यहाँ पर देखिए सी ओ एन एक रूट आता है कॉन, और कॉन का मतलब ही होता है टुगेदर। और यहाँ पे देखिए आपके पास वर्ड क्या आ रहा है, सॉलिड आ रहा है, तो सॉलिड का मतलब ये हो गया टुगेदर, यानी कि साथ साथ, और किसके साथ, यानी कि सॉलिड के साथ में, यानी कि हम क्या कर रहे हैं, किसी चीज को मजबूत बना रहे हैं। कंसोलिडेट करने का मतलब हो गया मजबूत बना देना। पहले से कोई चीज हल्की है, उसमें कोई बहुत जो है वो एक मेटल है जो कि हल्का मेटल है, उसमें आपने जो भारी मेटल है उनको मिला मिला के उसको बहुत मजबूत कर दिया। कोई पुरानी बिल्डिंग है जिस बिल्डिंग में जो है बहुत ही सिचुएशन ऐसी कि वो गिरने वाली बिल्डिंग है, और उसी बिल्डिंग में आपने क्या किया कि आ, और भी चीजें लगा के और पिलर्स बना के उस बिल्डिंग को आपने एक मजबूत बिल्डिंग बना दी और आपने उसे बना दिया कंसोलिडेट, ठीक है। ब्लेंड मतलब मिलाना होता है, ब्लेंडर होता है। देखिए आपके घरों में जूसर, मिक्सर और ब्लेंडर होते हैं, जो कि कॉफी ब्लेंडर भी होता है, कॉफी को ब्लेंड करने के लिए हम लोग यूज करते हैं। नेक्स्ट देखिए आपके पास शब्द क्या है, एनालॉगस वर्ड है, तो अमलगामेट हमने कर लिया। नेक्स्ट वर्ड आपके पास है एनालॉगस। आपसे पूछा जा रहा है इस वर्ड का मतलब क्या है। जो लोग रीजनिंग पढ़ते हैं ना उनको इन वर्ड्स वर्ड का मतलब बहुत अच्छे से पता होता है। तो पहली बात तो ये है कि जब भी किसी वर्ड के लास्ट में बेटा ओ यू एस देख लो तो इसका मतलब होता है फुल ऑफ। याद रखिए इसका मतलब क्या होता है, फुल ऑफ। और ये बताता है क्या, एडजेक्टिव। ये कहता है कि हम एडजेक्टिव हैं।
कहता है फुल ऑफ है, और ये कहता है क्या कि हम एडजेक्टिव हैं, फुल ऑफ कहता है, और ये क्या कहता है कि हम एडजेक्टिव हैं। तो क्या कह रहा है, having similar functions on properties, having contrasting functions on properties, having opposing opinions और हैविंग नो डिसर्नेबल कनेक्शन और सिमिलरिटी। तो जाहिर सी बात है कि आप ये कह रहे हो कि सिमिलर फंक्शंस की जहां बात होगी, जो सेम जैसा है, जो अलग अलग नहीं है वो नहीं है। ये हमारा जो है ये वर्ड हो गया हमारे पास एना, एना मतलब हो गया मोनो, मोनो मतलब एक, और हमारे पास लोगो मतलब एक जैसा लोगो। तो एनालॉगस पढ़ते हैं। सिग्नल देखिए एनालॉग सिग्नल होता है, ठीक है। तो एक ही सिग्नल पे जब हम लोग बात करते हैं तो उसे एनालॉग सिग्नल बोलते हैं। एनालॉगस वर्ड वहीं से लिया गया हुआ है, इसका मतलब होता है सिमिलर, एक जैसा इस शब्द का अर्थ होता है, ठीक है। आगे मूव करेंगे, फटाफट देखते हैं आगे हमारे पास कौन सा एंटोनिम आज के डेट में कौन सा है हमारे पास में। आंसर देखेंगे तो जाहिर सी बात है ये इसका सिनोनिम है, ये इसका सिनोनिम है। कंपेरेबल वर्ड का यहाँ पे कोई मतलब नहीं है। आंसर क्या हो जाएगा आपके पास, डिफरेंट। जब आप बात करोगे एनालॉगस की तो इस वर्ड का मतलब क्या हो जाएगा, डिफरेंट इस वर्ड का मतलब हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट हम मूव करते हैं एफिनिटी। एफिनिटी एक तरह की क्वालिटी होती है कि किसी के साथ में अच्छे से रहना, स्ट्रॉन्ग लाइकिंग, तो इस तरह की क्वालिटी को एफिनिटी बोलते हैं। आपने कहा I can see affinity between the brothers, भाइयों के बीच में जो प्रेम है वो हमें दिख रहा है, तो उस एफिनिटी को आप देख सकते हैं। तो एफिनिटी के लिए यहाँ पर देखिए कि एफिनिटी अगर आपको समझ में आ गया हो तो एफिनिटी के डेफिनेशन में आप कौन से वर्ड को रख सकते हैं, जरा ध्यान से देखिए वो कौन सा शब्द होगा जो कि एफिनिटी के डेफिनेशन में आएगा, ठीक है। A strong liking or connection to someone or something, a feeling of unease or discomfort, the act of avoiding or staying away from someone or something, a lack of interest or concern for someone or something। क्या होगा, ठीक है, जाहिर सी बात है एक ही आंसर है आपके पास में कि स्ट्रॉन्ग लाइकिंग समवन और समथिंग, किसी चीज के लिए या फिर किसी के प्रति जो स्ट्रॉन्ग लाइकिंग होती है उसको एफिनिटी कहते हैं। ये प्रेम नहीं है, याद रखिएगा, ये लव नहीं है, ये जो है वो एक अलग तरह की एफिनिटी है, भाइयों के बीच में हो सकती है, दोस्तों के बीच में हो सकती है। It's not pure love, ये लव जैसा है बट ये लव नहीं है, याद रखिएगा इस चीज को, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड देखिए आपके पास क्या पूछा जा रहा है, आपसे कहा जा रहा है कि भाई साहब इस वर्ड का जो सिनोनिम है उसको आप बताइए कि एफिनिटी का सिनोनिम क्या हो सकता है। तो आपने कहा कि सिनोनिम है तो ठीक है हम बताएंगे। एंटीपैथी जो शब्द है इसका मतलब होता है हेट, इसका मतलब होता है घृणा। अवर्जन का मतलब भी हेट से ही जुड़ा हुआ शब्द है, ये भी इसका अपोजिट है। डिसलाइक तो आप पहले से ही जान रहे हो कि जो कि आप लाइक नहीं करते हो, तो ले देखिए एक ही वर्ड बना, फॉन्डनेस होता है। फॉन्डनेस का मतलब होता है शौकीन, यानी किसी चीज का जो शौक रखता है उसके लिए हम फॉन्ड कहते हैं, फॉन्ड ऑफ। आपने कहा कि मुझे खीर खाने का बहुत शौक है, आपने कहा मुझे खीर खाने का बहुत शौक है, तो मैं क्या बोलूंगा, I am fond of eating और enjoying kheer. I am fond of, किसी भी प्रीपोजिशन के बाद में आप देखो तो यहाँ पे जो भी वर्ब आती है उसकी आईएनजी फॉर्म लगाते हैं, ग्रामेटिकल रूल है, याद रखिएगा। तो आप इंजॉय करते हो, क्या इंजॉय करते हो? खीर को इंजॉय करते हो। I am fond of enjoying kheer, आपको अच्छी लगती है खीर, इसलिए आप खीर बहुत खीर खाते हो, ठीक है। नेक्स्ट शब्द देखिए क्या है आपके पास। अच्छा, उसके पहले आपके पास अपोजिट जो है अपोजिट भी पूछ लिया गया है भाई, आप ये भी बता दीजिए अगर आपको अपोजिट पूछ लिया गया है, क्योंकि ऐसा तो कोई वर्ड है नहीं जो आपको पता ना हो, आसान आसान से वर्ड्स हैं। तो बस एक बार जरा ध्यान से पहचान लीजिए इस वर्ड को, ध्यान से देख लीजिए इस वर्ड को और आंसर बताइएगा कि आपने कहा अपोजिट पूछा गया, आपने कहा अभी तो सिनोनिम दिख रहा था भाई, तो इसका कोई मतलब नहीं है। एनिमिटी, हॉस्टिलिटी, हेट्रेड, क्या वर्ड होगा भाई? अपोजिट पूछ रहा है। अगर प्रेम है तो उसका अपोजिट जरूरी नहीं कि घृणा ही हो, प्रेम का अपोजिट ये हो सकता है कि प्रेम ना हो या फिर आप उस चीज को लेकर के बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड ना हो। तो जब आप किसी चीज को लेकर के इंटरेस्टेड नहीं होंगे तो आपके पास जो आंसर होगा वो इनडिफरेंस हो जाएगा। ध्यान रखिएगा कि इनडिफरेंस का मतलब न्यूट्रल होना या उदासीन होना हो जाता है। It's not like कि एफिनिटी में अगर प्रेम है तो जिसका डायरेक्ट अपोजिट हेट ही हो जाएगा, याद रखिएगा। It is what indifference, ठीक है, उदासीन, न्यूट्रल। एफिनिटी में एक लगाव है और अपोजिट लगाव का लगाव का ना होना आपका सिंपल वर्ड इंडिफरेंस हो जाएगा, ठीक है। मूव करते हैं आगे। नेक्स्ट वर्ड आपके पास क्या, एम्बिगुअस। बहुत अच्छा स्टेटमेंट, बहुत अच्छा वर्ड, बहुत बार पूछा गया और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से लेकर के सिनोनिम, एंटोनिम और ऐसा कोई सेक्टर नहीं है, सेक्टर समझ लेना, सेगमेंट, ऐसा कोई सेगमेंट नहीं है SSC का जिसमें इस शब्द को पूछा ना गया हो। बहुत वीआईपी वर्ड है ये, अक्सर पूछ लिया जाता है। क्यों पसंद है SSC वालों को, क्यों पसंद है BANK वालों को, ये नहीं पता मुझको, बट इतना पता है कि पूछा जाता है, बड़ा वीआईपी शब्द है, बार बार पूछते हैं इसको। तो देखिए क्या है, एम्बिगुअस वर्ड हम यूज कर रहे हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले चीज जो सीखना है आपको वो ये कि आप ए एम बी आई, ये ध्यान दीजिएगा, एम बी वर्ड जहां पर भी आ जाए इसका मतलब ही होता है बोथ, और इसके बाद जो लिखा हुआ शब्द होता है उसी पे जुड़ा हुआ होता है। तो ये कहता है एम्बिगुअस, यानी ये कहता है कि एक से ज्यादा, एक से ज्यादा कुछ चीजें हैं जो एक से ज्यादा है, इसलिए अनक्लियर है, मतलब समझ में ये नहीं आ रहा है कि पहले अंडा आया या पहले मुर्गी। अब ये स्टेटमेंट कैसा हो गया एम्बिगुअस, क्यों? क्योंकि आप आइडिया नहीं लगा पा रहे हो, आपको समझ नहीं आ पा रहा है, आइडिया लग नहीं पा रहा है कि क्या चीज सही है और क्या चीज गलत है, वो आइडिया लग नहीं पा रहा है। पॉइंट समझ आ रहा है, ठीक है। तो इसलिए आपने देखा having a clear and definite meaning इसका आंसर नहीं हो सकता। ओपन और इंटरप्रिटेशन अनक्लियर और वेग, हाँ ये हो सकता है कि जिसको और इंटरप्रेट किया जा सकता है, जो अनक्लियर है, जो वेग है, उसका हो सकता है आंसर। वेग का मतलब धुंधला होता है। Consistency of many different parts of elements से कोई मतलब नहीं है। Able to be easily understood और परसीव्ड, ठीक है भैया, परसीव्ड इतना होता तो एम्बिगुअस हम लेकर ही नहीं आते। एम्बी का मतलब ही वो है, अर्थात बहुत ध्यान से इस बात को समझिए कि एम्बी एम्बिगुअस ये कहता है कि हमको पता ही नहीं कि पहले अंडा आया या पहले मुर्गी आई। इस बात को ऐसे भी समझिए। आपने कहा chicken is ready to eat, statement है आपके पास क्या, the chicken is ready to eat. अब इस वाक्य के दो अर्थ हैं। आप ये कहना चाह रहे हो कि चिकन पक के तैयार हो गया है, अब आओ भैया सब लोग खाओ आके, या फिर चिकन कह रहा है हमें कुछ लाओ भैया, हमें कुछ खाना है। Chicken is ready to eat और chicken is ready to eat, statement एक ही है लेकिन इसके मतलब एक से ज्यादा निकल रहे हैं, इसलिए एम्बिगुअस हो गया। ऐसे स्टेटमेंट्स को आप एम्बिगुअस स्टेटमेंट बोलते हो जहां पर चीजें क्लियर नहीं हो पाती हैं। ठीक है, आगे मूव करते हैं। नेक्स्ट सवाल देखिए आपके पास क्या है, एम्बिगुअस का पूछ रहा है सिनोनिम बता दो भाई। तो देखो सिनोनिम तो बताना बहुत आसान है, नहीं बता पाओगे। जैसे आपने इतना पढ़ लिया है तो एम्बिगुअस पढ़ लिया तो भाई जाहिर सी बात है। अब सबसे पहले ध्यान देना इसका अपोजिट बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। ये इसका जो अपोजिट है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम्स में पूछा गया है। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये अपोजिट होना। अनएम्बिगुअस हो गया आपके लिए इसका अपोजिट। अगर पूछा जाए क्लियर, सर्टेन, सर्टेन और अनक्लियर, तो जाहिर सी बात है एक ही सेंटेंस वर्ड है यहाँ पर जो कि इस चीज को रिप्रेजेंट कर सकता है, और वो है आपके पास क्या, अनक्लियर। ठीक है, नेक्स्ट देखिए आपके पास क्या है, what is the opposite of ambiguous. Opposite पूछ लिया है भाई, तो पहले ही चीजें जो है वो अनक्लियर थी, तो अब हमारे पास क्लियर होना चाहिए। ठीक है, जब आप बात करो क्लियर तो क्लियर के लिए आपके पास आंसर क्या हो गया, इनडिस्टिंक्ट, ना कंफ्यूज्ड, ना इनडिस्टिंक्ट, ना कंफ्यूज्ड, और ना ही हमारा आंसर कॉम्प्लिकेटेड होगा। ठीक है, मूव करेंगे आपके पास एम्बीवैलेंस, बहुत अच्छा वर्ड है और पूछा भी जाता है। जैसे आपने एम्बिगुअस को बताया मैंने क्यों पूछा जाता है, वैसे एम्बीवैलेंस भी पूछा जाता है। एम्बीवैलेंस भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है, आपको याद हो, इस वर्ड को याद रखना बहुत आसान है। आपको याद हो आपने वैलेंसी पढ़ा होगा क्लास एट्थ वगैरह में ना, हम लोग केमिस्ट्री में वैलेंसी पढ़ते हैं। तो वैलेंसी जो होता है वो किसी भी केमिस्ट्री जो सेल होती है, हालांकि मैं आपको केमिस्ट्री नहीं पढ़ा रहा, मुझे इतनी आती भी नहीं है, लेकिन जो सेल होती है उसका लास्ट वाला जो इलेक्ट्रॉन होता है उसको हम लोग वैलेंस इलेक्ट्रॉन या वैलेंसी बोलते हैं। तो एमबी का मतलब हो गया जो कि शेयर्ड है, जो कि दोनों में है, जो इस तरफ भी है और किसी दूसरे वाले में भी है। यानी कि आप देखिए तो वैलेंस, एम्बी वैलेंस यानी एक ही चीज जो दो से ज्यादा जगह पर है, और इसलिए वो चीज जो है, जो भी है, समथिंग है, समवन है, वो माइंड का क्लियरिटी नहीं, मतलब वो फेवर में भी है और वो जो है वो दूसरी तरफ भी है। होता है ना जिसको आप पलटू बोल जाते हैं, कभी-कभी होते हैं आपके आसपास के लोग कि आपको समझ ही नहीं आ रहा कि ये किसकी तरफ से हैं। तो वो जो किसकी तरफ से हैं वाले जो लोग होते हैं ना, उन्हें हम लोग क्या कहते हैं, उन्हें एम्बीवैलेंट बोलते हैं, और इस क्वालिटी को हम लोग बोलते हैं एम्बीवैलेंस। तो the state of having mixed feelings, The state of having mixed feelings और कॉन्ट्राडिक्टरी आइडियाज अबाउट समथिंग और समवन, यानी मिक्स्ड फीलिंग्स हैं, कुछ अपोजिट भी है, कुछ फेवर में भी है, ठीक है। तो इस जो स्टेट को हम लोग क्या बोलेंगे, एम्बीवैलेंस बोलते हैं, ठीक। और इस तरह के व्यक्ति को क्या बोलते हैं, एम्बीवैलेंट बोलते हैं। ओके, क्लियर हुआ। The ability to make decisions quickly and confident, तो ये तो आपका आंसर होने से रहा। The feeling of extreme happiness और जॉय होने से रहा। The act of expressing gratitude, ना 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 ना, तो बड़ी बड़ी बातें, ऐसा नहीं करते ना। आपसे क्या पूछा गया है, सिनोनिम पूछ लिया है भाई साहब, इन्होंने क्या पूछा है, सिनोनिम बताइए। Which of the following is a synonym, तो जाहिर सी बात है सिनोनिम का मतलब ही होता है जो समानार्थी शब्द है, जो पर्यायवाची शब्द हैं, जो इसी के मीनिंग को दूसरा सर दोबारा रिप्रेजेंट करे, तो क्या उसका अर्थ क्लियरिटी होगा? मेरे ख्याल से तो नहीं होगा। सर्टेनिटी होगा? नहीं होगा, मुझे तो नहीं लगता। ये सब ऐसे शब्द हैं जो चीजों को निश्चित कर रहे हैं, लेकिन जब एम्बिवेलेंस की बात करेंगे तो वो सिचुएशन कहलाएगी इनडिसीजन, जहां पे कुछ भी क्लियर नहीं है कि एक तरफ कोई है या उस तरफ कोई है, वो क्लियर नहीं है, इसको बोलेंगे इनडिसीजन। ठीक है, क्लियर हुआ। चलिए अगला शब्द आपसे पूछा गया है कि अपोजिट, अब तो बता दो भाई अपोजिट क्या होगा, क्योंकि आपको अच्छी तरह से ये चीज पता है कि जो अपोजिट है वो कहीं ना कहीं क्लियरिटी को लेकर के आएगा। किसको लेकर के आएगा? क्लियरिटी को लेकर के आएगा। तो अब यहाँ पर देखो क्या क्लियरिटी वर्ड दिया है, नहीं दिया, कोई बात नहीं। तो अभी तक तो आप डिसाइड ही नहीं कर पाए थे किस तरफ हो, तो डिसाइड कर लो यार, क्या दिक्कत है, कर लो डिसाइड। ठीक है, यहां से मत करो, यहां से मत करो, यहां से मत करो। अपैथी का मतलब फिर से इनडिफरेंस हो गया, तो याद रखिएगा इनडिफरेंस को लेकर कई सारे वर्ड्स आपको बताए जा चुके हैं, नोट करते रहिएगा। इनडिफरेंस बोलते हैं इसको, न्यूट्रल भी बोलते हैं, ठीक है, और उदासीन हिंदी में कहते हैं, ठीक है। नॉन शालेंट वर्ड का भी यूज कर सकते हैं। कंफ्यूजन, एग्रीमेंट, यहां पर शब्द आपको I think समझ में आ रहा होगा। तो आंसर क्या होगा? सर्टेनिटी। नेक्स्ट वर्ड देखिए, अनार्की पूछा गया, बहुत बार पूछा गया शब्द है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से लेकर के सिनोनिम, एंटोनिम, और हर जगह पर यह शब्द पूछा गया है। अनार्की वर्ड का मतलब ही होता है जहां पर शासन नहीं है, रूल नहीं है, रेन नहीं है, एक ऐसी व्यवस्था जहां पे राजा नहीं है, एक ऐसी व्यवस्था जहां पर कोई लीड करने वाला नहीं है, एक ऐसी व्यवस्था जहां पर कानून नहीं है। तो इनमें से किसी भी शब्द के लिए अनार्की शब्द का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो बेसिकली अगर अनार्की को देखा जाए तो डायरेक्टली इसको लॉलेसनेस भी कहा जाता है।
लॉलेसनेस की सिचुएशन को भी हम एनार्की कहते हैं, ठीक है। तो कौन कौन सा हो जाएगा? State of disorder due to absence और नॉन रिकॉग्निशन ऑफ अथॉरिटी, क्योंकि आपने कहा या तो एब्सेंस है या फिर नॉन रिकॉग्निशन है, या तो एब्सेंस है या फिर अथॉरिटी जो वहां पे है, राजा है, उससे कोई मतलब ही नहीं है, किसी कोई मतलब नहीं है। A form of government where the ruler has unlimited power, ना। A political system in which a small group of people hold power, ना। Government that is based on religious principle, ना। आंसर क्या हो जाएगा? आगे देखिए, which of the following is synonym of anarchy, synonym पूछा है और मैंने आपसे क्या कहा कि ऑर्डर नहीं हो सकता, अथॉरिटी नहीं हो सकता, स्टेबिलिटी नहीं हो सकता। ले देखिए एक ही शब्द बचेगा बेटा, इसका प्रोनाउंसिएशन बड़ा ध्यान से नोट कर लेना, ये होगा कियोस। क्या होगा? इसको चाउस ना पढ़ लेना, वो लोग चाउस पढ़ लेते हैं। क्या होगा? कियोस, ध्यान रखिएगा, ठीक है। कियोस का मतलब होता है डिसऑर्डर, जहां पे कुछ भी चीजें ऑर्डर में नहीं है वो आपका हो जाता है डिसऑर्डर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए वर्ड आपके पास कौन सा शब्द है? एनार्की वर्ड गिवन है, एनार्की, ठीक है ना। अब क्या पूछ रहा है? अपोजिट पूछ रहा है, तो भाई अपोजिट है जहां पर अपोजिट में आंसर सीधा डेमोक्रेसी होगा, ना डिक्टेटरशिप, ना मोनार्की, ना अरिस्टोक्रेसी, क्योंकि जहां पर कानून नहीं है वहां पर कानून जनता के द्वारा बनाया जाना चाहिए, इसलिए इसका अपोजिट जो होगा वो डेमोक्रेसी होगा, वो मोनार्की नहीं होगा, ठीक है, ना ही वो डिक्टेटरशिप होगा, ठीक। फिर पूछ रहा है which of the following is the closest synonym of anodyne. Closest synonym आपसे पूछ रहा है किसका? एनोडाइन का। तो अब ये वर्ड आपको सबसे पहले समझना है, एनोडाइन वर्ड क्या होता है। तो बेसिकली ये जो शब्द है ये एक तरह के ट्रीटमेंट में यूज किया जाता है, जब आप पेन में होते हो, तकलीफ में होते हो और आपको कुछ ऐसा ट्रीटमेंट मिल जाता है कि जिसके बाद आपको रिलैक्स हो जाता है, ठीक है। It's like आपका पेट गड़बड़ है, दिक्कत हो रही है, आपने क्या किया कि आपने इनो खरीदा और इनो को आपने पी गए, तो अब आपने इनो जो है पेट को सूद कर रहा है, पेट को आराम दे रहा है, ठीक है। तो अब ये जो इनो ने आपको पेट को आराम दिया, तो आपसे पूछा जाएगा भाई साहब बताइए इनो के लिए कौन सा एडजेक्टिव यूज करेंगे आप, तो आप कौन सा आंसर बताएंगे? आप बताएंगे हम इनो के लिए एनोडाइन को यूज करेंगे सर, ठीक है। तो इनो के लिए कौन सा वर्ड यूज करेंगे? एनोडाइन यूज करेंगे एडजेक्टिव के लिए। तो आंसर क्या हो गया आपके पास? सूदिंग, ठीक है। अपैथेटिक, ये वर्ड अभी अभी मैंने आपको सिखाया, ये वर्ड बना हुआ है अपैथी से, नो फीलिंग से, हिप्नोट हिप्नोटिक यानी कि जो हिप्नोटाइज हो जाता है। एगोनाइजिंग का मतलब होता है पेन, जो पेन से बना हुआ शब्द है उसको आप यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे प्लीज करिए, आंसर करिए क्या? सूदिंग। अगला देखिए सवाल पूछा है, which of the following describes the meaning of the anodyne most accurately. तो आपसे ये बता रहा है कि कौन सा शब्द है जो कि एनोडाइन स्टेटमेंट दिया है, ये क्यों दे रहा हूं मैं? इसलिए ताकि एक एक वर्ड को अच्छे से क्लियर कर लो ना भाई, पढ़ना ही तो है यार। अभी अल्फाबेटिकल लेटर ए चला रहा हूं, अब इसके बाद फिर बी आएगा, फिर सी आएगा, फिर डी आएगा, फिर एफ आएगा, फिर जी आएगा। पढ़ना पड़ेगा बच्चा, ऐसे नहीं होता है। आपको वोकैबुलरी, यार मैं मेहनत कर रहा हूं आपके लिए। सोचिए लेटर ए पे मैं लगभग हंड्रेड वर्ड्स की सीरीज लेकर के आ रहा हूँ, ऐसे ही मैं आपको बी के लेकर आऊंगा, सी के लिए लेकर आऊंगा, हर एक वर्ड के लेकर के आऊंगा। अप्रोक्सीमेटली आपके पास फिफ्टीन टू ट्वेंटी वीडियोज होंगे जिनमें आप पूरी वोकैबुलरी का संपूर्ण वोकैबुलरी को बहुत ध्यान से सीख लेंगे और समझ लेंगे। ठीक है, तो नेक्स्ट वर्ड आपके पास क्या है, ध्यान से देखिए और इसका आंसर बताइए कि क्या इसका मीनिंग हो सकता है। ठीक है ना, इसका आंसर क्या रखोगे? A substance that causes pain, नहीं। A medication that induces sleep, नींद नहीं लानी है। Something that eases pain और डिस्कम्फर्ट, हाँ जी, पेन और डिस्कम्फर्ट की बात जहां पे होगी उसको ईज करने के लिए यूज कर सकते हैं, और कटिंग के लिए टूल का आंसर है नहीं मतलब, तो आपके पास ये सीधा आंसर क्या हो गया, समथिंग that eases pen और discomfort. What is the meaning of anomalous? Next शब्द आपके पास आ गया अनामलस की। अनामलस शब्द तो है, इसका अर्थ क्या है? क्या इसका अर्थ प्रेडिक्टेबल है? क्या इसका अर्थ नॉर्मल है? क्या इसका अर्थ अनयूजुअल है? क्या इसका अर्थ रेगुलर है? तो जो समझ के आंसर दीजिए। तो मैं आपको बताऊं कि अनामली शब्द यहां पर हम लोग यूज करते हैं। अनामलस से बना हुआ शब्द कौन सा है? ओयूएस लगा ना तो एडजेक्टिव हो गया, इसको हटा के वाई लगा दो तो नाउन हो जाएगा। अनामली या फिर अनामलस। अनामलस ऐसे लोग होते हैं जिनका कुछ भरोसा नहीं होता है, अनप्रेडिक्टेबल होता है, कब ये कहाँ पे क्या बोल देंगे, क्या कह देंगे आपको कुछ भी नहीं पता है, कैसी सिचुएशन होगी आपको नहीं पता है। थोड़ा सा फीलिंग ऑफ फॉर्मल शब्द है, तो कई बार इस वर्ड को हम लोग वॉर की सिचुएशन में भी यूज करते हैं। अनामलस सिचुएशन चल रही है, इसका मतलब कुछ भी नहीं कहा जा सकता है कि क्या होने वाला है, क्या है, क्या नहीं होगा। और ये टोटली स्ट्रेंज होता है, टोटली अनयूजुअल होता है, टोटली आप एकदम अलग तरह से चल रहा होता है। समटाइम्स आप भी लाइफ में ये फील करते हो कि जो सिचुएशन है वो कुछ ऐसी चल रही है कि जिसमें आपको पता ही नहीं चल पा रहा है कि आखिर में हो क्या रहा है, आपको इस बात का आइडिया ही नहीं लग पा रहा है कि आखिर में हो क्या रहा है, बस सब कुछ हो रहा होता है। तो कई बार आप थक हार के बैठ जाते हो, आप कहते हो ठीक है भैया अब जो हो रहा है वो होने दो। तो जो सिचुएशन इस तरह की होगी उस सिचुएशन को हम लोग अनामलस सिचुएशन बोलेंगे। और इसीलिए ना तो इसका आंसर प्रेडिक्टेबल हो सकता है, ना नॉर्मल हो सकता है, ना रेगुलर हो सकता है। आंसर हो जाएगा आपके पास अनयूजुअल। ठीक है, फिर बोल रहा है कि बताओ इसका एंटोनिम क्या होगा, कि आपको तो अब पहले से ही पता चल चुका है कि ये एक सिचुएशन है जो कि अनयूजुअल सिचुएशन है, एक अबनॉर्मल सिचुएशन है, एक अटिपिकल सिचुएशन है। क्या ये कन्वेंशनल सिचुएशन है या फिर एक स्टैंडर्ड सिचुएशन, सोचना है आपको।
आंसर सी और डी के बीच में। तो जरा ध्यान से देखिए तो आपको बहुत अच्छे से क्लियर होगा कि भाई ये तो इसके सिनोनिम्स में चले जाएंगे दोनों ही और इसका कोई अर्थ नहीं है। तो आंसर क्या हो जाए, कन्वेंशनल, यानी कि जो चीज परंपरावादी तरीके से चली आ रही है, पहले से चली आ रही है, आपको पता है कि आपको कब क्या करना है, तो वो कन्वेंशनल हो जाता है। और जब नहीं पता होता है आपको, सिचुएशन एकदम अजीब चल रही होती है, एकदम अनयूजुअल चल रहा होता है, तो वो क्या होता है, तो वो होता है कन्वेंशनल। आगे देखिए एंटीसीडेंट पूछा गया है, आपसे पूछा जा रहा है एंटीसीडेंट, ठीक है। यहां पर देखिए एंटी आया, ध्यान से समझिएगा, ए एन टी ई, ठीक है, ये ए, ध्यान से देखो बेटा, आई यही है, ई है यहाँ पे, ठीक है। तो एंटी, एंटी जो शब्द है आपके पास में, इसका मतलब होता है बिफोर। क्या मतलब होता है, बिफोर मतलब होता है। एंटी जो वर्ड है क्या मतलब होता है, बिफोर, तो जो पहले आता है। और यहाँ पे दूसरा शब्द हमारे पास क्या है, सीईडी है। दूसरा शब्द हमारे पास है सीईडीई। सीईडी का मतलब होता है क्या, टू गो बिफोर। क्या मतलब होता है, to go before, sorry before लेना था, सीडी लिखा हुआ बहुत है, सीडी का मतलब टू गो, तो अभी ऊपर लिखा एट टू गो बिफोर, पहले आना, पहले आना। जय वर्ड को पढ़ने का कई तरीका। पहला, फील करो यार, शब्दों को फील करो, अपने आसपास फील करो, किसी सिचुएशन के साथ में फील करो, वोकैबुलरी फील कर लिया, वोकैबुलरी याद हो जाएगी। दूसरा, हम लोग मॉर्फीम में तैयार करते हैं, मॉर्फीम में रूट जानते हैं, प्रीफिक्स जानते हैं, सफिक्स जानते हैं, वहां से तैयार कर सकते हैं। तो चाहे आप इधर तैयार करो, चाहे आप उधर तैयार करो, ठीक है। और अगर इस बीच में कुछ जुगाड़ मिल गया तो वो भी। एम क्या है, आउटकम क्या है, उद्देश्य क्या है कि वोकैब रटी होनी चाहिए, शब्द रटे होने चाहिए, उद्देश्य ये होना चाहिए, ठीक है। आगे देखिए, तो कमिंग बिफोर इन टाइम और ऑर्डर, कमिंग आफ्टर नहीं, आफ्टर नहीं हो सकता आंसर, प्रेजेंट से मतलब नहीं, अनरिलेटेड नहीं, तो आंसर क्या हो जाएगा, कमिंग बिफोर इन टाइम और order. Which of the following is an example of an antecedent? Antecedent का एग्जांपल क्या हो सकता है? A consequence, a result, a cause और solution. आपने बोला कि इसका एग्जाम्पल क्या होगा, तो बताइए जरा, सोच समझ के जवाब दीजिए, क्योंकि आप लोग तो बहुत होशियार हैं और होशियार बच्चे अक्सर सही जवाब देते हैं। क्या होगा? A consequence, a result, a cause. जब किसी घटना के होने से पहले कोई घटना होती है तो वही तो उसका कारण होती है, उसी की वजह से तो वो होता है, होता नहीं होता है, ठीक है ना। आपने क्या कहा, he who works hard gets success. He who works hard gets success. तो ये हुआ एंटीसीडेंट, क्योंकि इसी के बारे में हम सारी बातें कह रहे हैं। तो यही तो कॉज है, यही तो रीजन है, इसी की वजह से सब कुछ हो रहा है। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑफ कोर्स ध्यान रखिएगा। अगला सवाल देखिए आपके पास है, what is the meaning of the word antediluvian. Ante पुराना, बिफोर डिल्लू, कौन सा डिल्लू? पुराना वाला डिल्लू, समझ में आ रहा है? तो एंटे डिलूवियन समझ आ रहा है? एंटे, एक मूवी आई थी ना दिल, याद आ रहा है शाहरुख खान की, बहुत पुरानी मूवी थी, याद रखो। एंटी डिलूवियन का मतलब ही वही है जो पुराना वाला है, जो बहुत पुराना है, जो आज के डेट से नहीं है, जो पहले का है, उसको बोलेंगे एंटी डिलूवियन। कोई मेथड हो सकता है, कोई वस्तु हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्या होगा, मीनिंग क्या है कि प्री हिस्ट्रिक और ancient specially in the negative और क्रिटिकल सेंस पॉसिबल है, क्योंकि हम यहाँ पे शब्द यूज कर रहे हैं क्या, प्री हिस्ट्रिक और एंशिएंट शब्द यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो ये बिल्कुल हो सकता है। न्यू और मॉडर्न स्पेशली नहीं, देखो मैंने बताया आपको कि पहले ये बात कर रहा है पुराने की, तो ये तो नहीं ना हो सकता है। एक्स्ट्रावेगेंट और लग्जरियस बहुत खर्चीले लोगों के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला शब्द है, ये भी नहीं हो सकता है। सम सिंपल और अनसोफिस्टिकेटेड, सिंपल और अनसोफिस्टिकेटेड भी नहीं हो सकता, क्योंकि हम ना सिंपल की बात कर रहे ना हम बात करें अनसोफिस्टिकेटेड की। तो भैया बहुत ध्यान से देखो, हमने क्या कहा, एंटे डिल्लू, याद आ रहा है, पुराना वाला डिल्लू, एंटे डिलूवियन याद आया, तो पुराना वाला डिल्लू याद रखिएगा, एंटे डिलूवियन, तो प्री हिस्ट्रिक या फिर एंशिएंट से इस शब्द का अर्थ लिया जाएगा। और हाँ, नो डाउट इसको हम लोग नेगेटिव और क्रिटिकल सेंस में ही लेते हैं। कई बार पूछा गया शब्द है, बहुत ध्यान से देखिएगा, कई बार इस वर्ड को रिपीट किया गया है। Next, which of the following is an example of an antediluvian object, बताओ कौन सा ऑब्जेक्ट है। अब जैसा कि अब आप सीख चुके हो, जान चुके हो, पुराने की बात कर रहे हैं, तो फिर पुराने में कौन कौन सा हो सकता है। देखिए पहला क्या हुआ, क्या ये स्मार्टफोन हो सकता है? नहीं भैया, तो आज की डेट का है। टाइपराइटर थोड़ा पुराना है। प्लाज्मा टीवी तो और ज्यादा अपडेट है। वीआर हेडसेट ना ना वर्चुअल वाला नहीं, ऐसा कुछ नहीं। तो ये हो गया आपके पास का टाइपराइटर, पुराना जो टाइपराइटर है जिसको हम लोग ऐसे खट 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 करते थे, आपको अभी भी देखना है तो अगर आप थोड़ा सा अगर आप जो है वो रूरल एरिया से बिलोंग करते हैं तो आप वहां की कोर्ट में जाइएगा और आप देखिएगा आज भी आपको टाइपराइटर मिलेंगे। और वो टाइपराइटर को टाइप करने में ना आपकी उंगलियों की जबरदस्त एक्सरसाइज होती थी, एक्सरसाइज इतनी हो जाती थी कि उसके बाद आप कुछ भी उठा सकते हो उससे, ठीक है। तो ये हो गया आपके पास नेक्स्ट वर्ड। आगे देखिए शब्द कौन सा, एंटीपैथी वर्ड आ गया। देखिए कौन सा, अभी देखिए इसके पहले जो ऑप्शन मैंने आपको बताया था एंटीपैथी, तो एंटीपैथी को बताना है तो ध्यान से देखिए जरा इस शब्द को और पहचान लीजिए।
कि सबसे पहला आपको कहीं पर भी दिख जाए पैथोज, क्या दिख जाए? पैथोज। तो पैथोज एक रूट वर्ड है। कौन सा वर्ड है? रूट वर्ड है। अब इस रूट वर्ड के क्या मतलब होते हैं? तो इस रूट वर्ड के दो मतलब होते हैं। या तो ये किसी के दर्द को या किसी के तकलीफ को बता रहा होगा, सफरिंग को बता रहा होगा, या फिर ये किसी चीज के फीलिंग्स को बता रहा होगा। तो या तो किसी के मन में जो भावनाएं हैं ये फीलिंग्स की बात कर रहा होगा, अगर फीलिंग्स की बात नहीं कर रहा होगा तो फिर ये सफरिंग्स की बात कर रहा होगा। तो बात या तो तकलीफ, दर्द, पीड़ा की होगी, या फिर बात होगी मन की भावना की, फीलिंग्स की। और इसीलिए हर जगह पे आप पैथो वर्ड को सुनोगे, जैसे हमने कहा सिंपैथी, सहानुभूति, फीलिंग्स हैं, सिंपैथी। एम्पैथी फीलिंग्स ही नहीं है, इतना है कि हम सामने वाले के पेन को महसूस कर सकते हैं, वो एम्पैथी हो गया। सिंपैथी, एम्पैथी, समझ आ रहा है? रोड पे एक्सीडेंट हो गया, आपके मन में तकलीफ है लेकिन आपने कुछ किया नहीं, सिंपैथी है। आप गए वहां पर रुके और आपने उसको एम्बुलेंस लेकर के पहुंचाया जो है हॉस्पिटल तक, ये एम्पैथी है। तो सिंपैथी और एम्पैथी का डिफरेंस क्लियर हुआ। फिर आप देखो पैथो पे हम और बात कर सकते हैं। हमने क्या कहा? पैथोलॉजी। पैथोलॉजी में क्या होता है? सफरिंग किस चीज की, पेन किस चीज का, इसी का तो स्टडी है। जिस चीज का स्टडी उसे क्या बोलेंगे? पैथोलॉजी। और यहां पर एक वर्ड जो आपसे पूछा गया वो कौन सा वर्ड पूछा गया? एंटीपैथी। तो एंटी का मतलब होता है अपोजिट। नहीं समझे ना, नहीं समझे ना? बोर्ड पर ध्यान से देखो, ए एन टी आई, ध्यान से देखो पहले, तुम लोग बहुत जल्दी भागते हो। ए एन टी आई का मतलब अपोजिट होता है, ठीक है ना। एंटी, एंटे नहीं बोल रहा हूं, ये ई है, ई का मतलब बिफोर, दोनों अलग अलग हैं, तुम लोगों को बस अब एक ही लगता है, नहीं तो एक हो गया एंटी और एक हो गया एंटे, याद रखिएगा, ठीक। अ फीलिंग ऑफ लव, तो एंटी मतलब अपोजिट हो गया ना। एंटी आज सुना भी है दोस्त लोग जब क्रिकेट वगैरह खेलते तो बोलते हैं बड़ा एंटी चलना है, तो एंटी का मतलब ही अपोजिट होता है। So now here what, a feeling of love and admiration, प्रेम होता तो एंटीपैथी नहीं होती। स्ट्रॉन्ग फीलिंग ऑफ डिसलाइक हो सकता है, हॉस्टिलिटी हो सकता है टुवर्ड्स समवन और समथिंग, बिल्कुल पॉसिबल है। A natural feeling towards someone, natural नहीं। फीलिंग ऑफ एक्साइटमेंट नहीं, क्या होगा answer? A strong feeling of dislike और हॉस्टिलिटी टुवर्ड्स समवन और समथिंग, ठीक है। Which of the following is the closest meaning of antipathy? पूरा क्लोजेस्ट, हेट, घृणा, एंटीपैथी, मन में भावना, भावना के विरुद्ध, ऐसे किसी भी शब्द का जो अपोजिट शब्द हो सकता है वो क्या हो सकता है? क्या वो अफेक्शन है, क्या वो एवर्जन है, क्या वो एडोरेशन है, क्या वो एडमायरेशन है? क्योंकि बात कर रहे हैं हम सिनोनिम के, सिनोनिम में अफेक्शन, अफेक्टेड से बना हुआ शब्द है, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, ये प्रेम के लिए यूज किए जाने वाले शब्द हैं। तो फाइनली एवर्जन क्या होगा? यही आपका राइट आंसर होगा, क्योंकि अवॉइड करने का मतलब ही किसी चीज को दूर फेंकना होता है, अवॉइड करना होता है, ए फॉर अवॉइड करना, अवॉइड कर देना, ठीक है। तो वर्ड आपके पास क्या हो गया? अवर्जन।
नेक्स्ट आपसे पूछा रहा है अपोजिट बता दो भाई। अभी तक तो आप बहुत जो है लव हेट था, घृणा थी, बहुत जो फीलिंग्स थी वो अपोजिट थी, तो आप बताइए आप अपोजिट यानी कि कैसी बात करनी चाहिए आपको यहाँ पे, प्रेम की बातें करनी चाहिए, अच्छी बातें करनी चाहिए, जहां से जो है वो लव आता हो, वो कौन सी बात है। यहाँ पे क्या कोई ऐसा शब्द है? क्या एम्पैथी हो सकता है, क्या सिंपैथी हो सकता है, क्या एंथुजियाज्म हो सकता है, या अपैथी हो सकता है? शब्द देखिए एंटीपैथी है, यानी कि फीलिंग कैसी है आपके अंदर, एंटी फीलिंग है, घृणित, घृणा की फीलिंग है। तो घृणा की फीलिंग को हमें चेंज करना है, ठीक है। किधर चेंज करना चाहेंगे? सिंपैथी में चेंज करना चाहेंगे, एम्पैथी में चेंज करना चाहेंगे, ये दोनों तो आपस में खुद ब खुद सिनोनिम शब्द हो गए, ठीक। अब आपके पास वर्ड क्या बचता है? अपैथी। तो अब देखिए अपैथी क्या शब्द है? अपैथी ऐसा शब्द है जो किसी की तरफ नहीं है। अपैथी का मतलब है इंडिफरेंस। अपैथी का मतलब क्या है? इंडिफरेंस, यानी कि न्यूट्रल होना, उदासीन होना। अपैथी का मतलब है नो पैथी, यानी कि फीलिंग्स का ना होना। तो जहां एक तरफ बहुत ज्यादा हेट्रेड है, दूसरी तरफ अगर आपके पास कोई ऐसा वर्ड नहीं है जो प्रेम को शो कर रहा है, क्योंकि सिंपैथी एम्पैथी सिंपल सहानुभूति फीलिंग्स के लिए वर्ड है, लेकिन हमें एंटी का अपोजिट अगर चाहिए तो फीलिंग होना चाहिए, यानी कि लव की बात होनी चाहिए। और अगर लव आपके ऑप्शन में नहीं है तो आपका जो आंसर होगा वो अपैथी होगा। याद रखिएगा, कई बार सवाल ऐसे पूछ लेते हैं कि आप जो ढूंढ रहे होते हैं वो ऑप्शन में नहीं होते हैं, ठीक है। तो अभी यहीं पे कहीं पे लव लिखा होता तो सीधा आपका आंसर हो जाता, अडोरे अडोर लिखा होता आपका सीधा आंसर हो जाता, बट वो लिखा नहीं है, इसलिए हमारे पास आंसर क्या जाएगा? अपैथी जाएगा। और एंथुजियाज्म का मतलब तो उत्साह से भरा हुआ होना है, होता है, एंथुजियास्टिक पर्सन होता है जिसके अंदर बहुत ज्यादा उत्साह होता है, ठीक है। आगे देखिए apathy, which of the best describe the meaning of apathy. अब अपैथी वर्ड आपके पास आ गया, कौन सा शब्द आ गया आपके पास? अपैथी शब्द आ गया। और मैंने बताया कि अपैथी का मतलब ही होता है कि जहां पर आपके प्रति आपके अंदर किसी भी तरह की भावना है ही नहीं। तो अब देखिए apathy, a strong feeling of love and affection towards someone और समथिंग, नहीं भाई, a lack of interest, enthusiasm और कंसर्न टुवर्ड्स समवन और समथिंग। अब देखिए अपैथी का डेफिनेशन से आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ना आपका इंटरेस्ट है, ना आपका एंथुसियाज्म है, ना आप कंसर्न है किसी चीज को लेकर के, ठीक है जो चल रहा है वो चलने दो, अपैथी बोलेंगे इसको, यानी कि नो पैथी, ठीक है, कोई ना एक्साइटमेंट है ना कोई अच्छी चीज है, आप न्यूट्रल हो, साइड में खड़े हो, बात खत्म है, that's it, no feelings, nothing, apathy, ठीक। A neutral feeling towards someone और समथिंग, न्यूट्रल फीलिंग यहां पे लिखा हुआ है। अ फीलिंग ऑफ एक्साइटमेंट और एंटिसिपेशन, तो ये दोनों ही आंसर लेकर के नहीं चलेंगे। आपने कहा ना ही इंटरेस्ट है, ना ही एंथुसियाज्म, ना ही कंसर्न है, ठीक है।
आगे देखिए वर्ड कौन सा आपके पास है, which of the following is closest meaning, कौन सा क्लोज है भाई बताइए। तो क्लोज में मैंने अभी आपको बताया, सीधा आंसर आपके इंडिफरेंस हो सकता है। फिर आप देखिए अपोजिट क्या हो सकता है, तो भाई अपोजिट में आपके पास एक तरफ जहां पर आप देख रहे हो कि बिल्कुल कोई फीलिंग्स लैक है, तो लैक का अपोजिट हमेशा क्या होगा, एंथुजियाज्म होगा। क्या होगा, हमेशा एंथुजियाज्म होगा। खत्म। आगे देखिए कौन सा वर्ड है आपके पास, अपेक्स। अपेक्स बोलते हैं टॉप, किसी भी कोर्ट जो होता है ना, आप बोलते हैं अपेक्स कोर्ट। अगर न्यूज़पेपर आप टच में है तो आप अपेक्स कोर्ट को बहुत बार सुनेंगे। अपेक्स वर्ड का मतलब ही होता है टॉप पे, सबसे ऊपर। और अपेक्स के पैरेलली जो वर्ड यूज किया जाता है वो कौन सा वर्ड होता है, वो होता है जीनत। कौन सा वर्ड होता है, जीनत वर्ड होता है। इसको आप जन्नत से कनेक्ट कर सकते हैं। टॉप होता है इस वर्ड का मतलब सबसे ऊंचाई पे होना, ठीक। तो अब देखिए क्या यहाँ पर ऐसा कोई शब्द है जो इस बात को शो कर रहा है, अगर हो तो इसका आंसर आप मुझको बता सकते हैं, और अगर नहीं है तो कोई बात नहीं। हम्म, the highest point और peak of something, the lowest point और base of something, the centre point of something, the circumference of something. तो आंसर क्या हो गया, the highest point और पीक ऑफ समथिंग। आगे देखिए क्या पूछ रहा है, क्लोजेस्ट पूछ रहा है। आपको तो बहुत बाएं हाथ का खेल है, आपने देखा और सीधा आंसर आपने मार दिया क्या, समिट। समिट मतलब शिखर, जो पहाड़ होता है, ये पहाड़ देखा ना, ऐसे पहाड़ होता है, पहाड़ का जो ये टॉप पॉइंट होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, समिट बोलते हैं, समिट। इसीलिए देखो हिंदी में कई बार शिखर वार्ता होती है, शिखर वार्ता, और शिखर वार्ता के लिए भी हम देखते हैं समिट यूज होता है। आप कहते हैं समिट चल रहा है तो समिट का मतलब ही क्या हुआ, शिखर, टॉप इसको बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड देखिए आपके पास क्या, अपेक्स का अपोजिट पूछा है, तो जाहिर सी बात है बहुत इजी है कि जब किसी का अपोजिट पूछ लिया तो वो एक चीज टॉप पे थी, अब चीज कहाँ पे आ गई, डाउन आ गई, नीचे आ गई, तो भी आपके पास क्या हो जाएगा आंसर, बेस हो जाएगा, ना कोर होगा, ना एज होगा, ना इंटीरियर होगा, सीधा आंसर आपके पास क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड आपके पास क्या है, अपोजी आपसे पूछा गया शब्द है, और अपोजी को आप देखिए, अपोजी क्या इसको बेहतर प्रोनाउंस करेंगे तो अपजी प्रोनाउंस करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, the lowest point or dip of something, the highest point or peak of something, the point in the orbit of the moon or satellite that is furthest from the earth, the point in the orbit the satellite that is closest. तो यहाँ पर वर्ड आपके साथ यूज किया जा रहा है। अभी देखिए एक और वर्ड होगा अपजी के बाद में, हाँ हाँ जी, पेरिजी, ठीक है, यहां से याद रखो। एक वर्ड होगा आपके पास एपोजी और एक होगा आपके पास पेरिजी, ठीक है। ये आपका अर्थ है, मान लीजिए ये अर्थ है, ठीक है। इस अर्थ पे आप यहाँ पे खड़े हैं और आप मुस्कुरा रहे हैं क्योंकि आप मुस्कुराते बहुत हैं। और ये देखिए आपका मून है जो कि चारों तरफ चक्कर लगाता है। तो ये बिल्कुल गोलाई में चक्कर नहीं लगाता है, एक ऐसा पॉइंट होता है जहां पर ये सबसे दूर होता है और एक ऐसा पॉइंट होता है जहां पर ये पास होता है। तो जो दूर वाला पॉइंट है उसको हम लोग ये एपोजी बोलते हैं, A P O G double E, और जो पास वाला पॉइंट है उसको पेरिजी बोला जाता है, it is called perigee.
ठीक है, तो अर्थ के मून जब अर्थ के सबसे पास होता है तो उसको पैरिजी बोलते हैं, दूर होता है तो एपिजी बोलते हैं, तो इसका अपोजिट हो जाएगा पैरिजी। अब आ जाइए इधर, आप जब देखते हैं तो आपसे मीनिंग पूछा गया था तो आपने कहा फर्देस्ट है क्योंकि ये दूर की बात कर रहा है, और फिर आपसे पूछा गया क्लोजेस्ट क्या हो जाएगा, तो जाहिर सी बात है क्लोजेस्ट में जो कि दूर है, तो दूर के लिए कौन सा शब्द आप यूज कर सकते हैं, क्या आप समिट यूज कर सकते हैं, क्या आप नेडियर यूज कर सकते हैं, क्या आप बॉटम यूज कर सकते हैं, क्या आप बेस यूज कर सकते हैं। तो देखिए जहां पर आपके पास शब्द है पास आने के लिए, वहीं पर आपके पास एक क्लोजेस्ट वर्ड होना चाहिए, और वो क्या होना चाहिए बहुत ध्यान से देखिए और इसका आंसर मैं पूरी उम्मीद कर रहा हूं कि आप बताएंगे। तो ऐसे ही आप देखिए जब किसी चीज का जब हम लोग ऐसे किसी गोले पे ऐसे हम जब ऐसे कुछ बनाते हैं तो देखिए जो टॉप वाला पॉइंट होता है उसको जीनत कहा जाता है, और उसके बाद जो नीचे वाला पॉइंट होता है उसको नेडर कहा जाता है। तो आप देखिए अब उससे रिलेटेड वर्ड है ना, तो पास वाला वर्ड है, अब ये तो दूर के लिए है, तो दूर के लिए जो शब्द हो जाएगा वो जीनत तो होगा नहीं, तो फिर उसका अपोजिट क्या होता है, नेडर होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपके लिए, नेडर हो जाएगा। थोड़ा घुमा के आपको आंसर करना पड़ेगा, डायरेक्टली आप इसके आंसर को नहीं कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आइए आपके पास कौन सा वर्ड है, देखिए अपोगेम वर्ड है, अपोदेम, ठीक है, अपोदेम, ठीक है। तो इस वर्ड को देखिए, a long detailed explanation of concept और आइडिया हो सकता है, शॉर्ट पिथी सेइंग और मैक्सिम हो सकती है, कॉम्प्लिकेटेड कंफ्यूजिंग आर्गुमेंट है, सिंपल है। तो आप इस वर्ड को समझने का ध्यान से कोशिश कीजिए। कहावत सुना है आपने, प्रोवर्ब सुना है आपने, ठीक है ना। तो प्रोवर्ब एक ऐसा जनरल टर्म हो गया जो हम सबको इसके बारे में पता होता है। अब इसी कहावत, इसी प्रोवर्ब को हम जितना ज्यादा स्लैंग फॉर्म में लेकर के जाते हैं, स्लैंग फॉर्म का मतलब हो गया जितना ज्यादा लोकल लैंग्वेज में लेके जाते हैं, एक प्रोवर्ब तो एक स्टैंडर्ड फॉर्म हो गया जो हर कोई कहीं पर भी यूज करते हैं, लेकिन जब आप उसको थोड़ा सा और स्लैंग में लेके जाते हैं, थोड़ा सा और पीछे लेकर के जाते हैं, तो बहुत सारी ऐसी कहावत है जो आज भी नोट नहीं है, लेकिन उसके मीनिंग बहुत अच्छी अच्छी है, ठीक है। जैसे कहा जाता है भारत के बारे में कि कोस कोस पे बानी बदले और चार कोस पे पानी। तो ऐसे बोलते हैं कि भारत में ये बात कही जाती है कि आप थोड़े थोड़े समय पे अगर आप आगे बढ़ेंगे तो यहाँ जबान बदलती रहती है, और अगर चार कोस अगर आपने पार कर लिया तो वहां पे पानी ही बदल जाएगा। तो ये भारत के बारे में कहा जाता है। अब इसके लिए कोई एक्स्ट्रा प्रोवर्ब नहीं है, ठीक है ना, ये कोई प्रोवर्ब नहीं है जिसके लिए हम अलग से कहावत नहीं, उसको हम हर जगह पे यूज करें, स्पेशली भारत के बारे में कही जाने वाली बात है। तो इस तरह की बात को हम लोग अपोदेम बोलते हैं। यहाँ पे T H E M G को प्रोनाउंस करते हैं, प्रोनाउंस नहीं करते, अपोदेम, अपोदेम, ठीक है। अ शॉर्ट पिथी सेइंग और मैक्सिम, तो कोई सेइंग हो सकती है, मैक्सिम भी सेम स्टेटमेंट यूज किया जाता है, तो चाहे मैक्सिम कहो या फिर आप ऑडेज कहो, आप किसी भी वर्ड को इस्तेमाल यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट देखिए आपके पास क्या है, क्या पूछा गया, क्लोजेस्ट, तो क्लोजेस्ट तो भाई प्रोवर्ब ही होगा, ठीक है।
और क्या पूछा जा रहा है, अपोजिट। तो अगर अपोजिट की बात करोगे तो एक तरफ आप देखते हो एक ऐसी भाषा है जो कि बहुत ज्यादा विटी हो सकती है, जहां पे कहावत की बात होती है, तो एक सिंपल, इतनी सिंपल भाषा के बिल्कुल एकदम कहते हैं ना कि अपनी रूरल लैंग्वेज जो होगी, तो उसके लिए हम यूज करेंगे कौन सा वर्ड, कॉन्वोल्यूटेड लैंग्वेज या सिंप्लीफिकेशन, एक्सप्लेनेशन या एलिमिनेशन फॉर्म का यूज ना करते हुए कॉन्वोल्यूटेड लैंग्वेज यूज करेंगे। मतलब एक ऐसी लैंग्वेज जिसको मर्ज करके बना दिया गया है ताकि लोग जो है उसको बहुत जल्दी समझ सके, उनके लोकल जो उनका बातचीत है उसमें वो, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास देखिए वर्ड कौन सा, अपीज। अपीज का मतलब होता है शांत कर देना, संतुष्ट कर देना। अपीज, इस वर्ड को फील करिए। आप किसी के यहाँ खाना खाने गए, जाते ही होंगे, और आपको वो स्वाद मिल गया जिस स्वाद का आप बहुत सालों से वेट कर रहे थे, आप क्या हुआ, संतुष्ट हो गए। आपने, आप आंखें बंद करके खा रहे हो, खाने का फील ले रहे हो। इस संतुष्टि को अपीजमेंट कहा जाता है। और अपीस वर्ब हो गया, अपीस का मतलब शांत, एकदम संतुष्ट, इस वर्ड को आप यूज कर सकते हो, ठीक है, याद रहेगा, ठीक। तो अब देखो यहाँ पे वर्ड क्या हो सकता है, मीनिंग पूछा जा रहा है तो मीनिंग में एक ही शब्द आ सकता है क्या, पैसिफाई। शांत करने के लिए कौन सा वर्ड हम लोग यूज करते हैं, पैसिफाई। पैसिफाई कर देना, शांत रहने के लिए। नेक्स्ट देखिए कौन सा वर्ड पूछा जा रहा है, एंटोनिम पूछा जा रहा है, तो भाई भड़का दो, भड़काने के लिए कौन सा शब्द है आपके पास, एग्रावेट। तो जहां पर एक तरफ काम है, कॉम्प्लीमेंट है, एनकरेज है, अच्छी चीजें हैं, वहीं पर आप देख सकते हो कि एक वर्ड आपके पास कौन सा है, वो वर्ड है आपके पास अपोजिट वर्ड हो गया। कौन सा वर्ड हो गया, एग्रावेट वर्ड हो गया, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या है आपके पास, अपीस का सिनोनिम पूछ रहा है, सुन, तो सिनोनिम भाई देखो कोई है वर्ड क्या आपके पास जो आपको अच्छा महसूस कराता हो, उसे हम लोग क्या बोलेंगे, सूद बोल सकते हैं उस वर्ड को, ठीक है। नेक्स्ट एपेलेशन बोला जा रहा है, तो एपेलेशन इज बेसिकली, वैसे आप ये थोड़ा सा जो है वो लीगल टर्म्स में इस वर्ड को हम लोग यूज करते हैं, तो इसलिए मैं आपको सीधा आंसर आपको इसका बता दे रहा हूं। इसका सीधा आंसर होता है डिस्क्रिप्टिव नेम और टाइटल। एक नेम और टाइटल जो है वो दिया जाता है, जैसे कि अगर आप देखिए तो कई सारे केस हैं जिन केस को हम लोग रेफर करते हैं कि पहले कोई केस हुआ उसी केस के आधार पे और भी केस फाइल करते हैं, तो पर्टिकुलर एक नेम दे दिया जाता है, किसी को लीगल नेम दे दिया जाता है और वही नेम आगे लेकर के हम लोग चलते हैं। जैसे कि केस था केशवानंद भारती का केस माना जाता है कॉन्स्टिट्यूशन में, बहुत ज़्यादा तो इन्फॉर्मेशन नहीं होगी मुझे इसके बारे में, लेकिन मुझको इतना पता है कि उससे काफ़ी सारे चेंजेस कॉन्स्टिट्यूशन में लाए गए थे। और आप देखिए तो उसकी वजह से क्या होगा, तो एक एक नाम सा बन गया, वो अपने आप में एक ब्रांडिंग सी हो गई उस नाम की। तो इसीलिए आप ऐसे वर्ड को क्या यूज कर सकते हैं, डिस्क्रिप्टिव नेम और टाइटल के तौर पे एपेलेशन वर्ड को यूज कर सकते हैं। इसलिए मैंने कहा कि बहुत ज्यादा इस वर्ड को आप नहीं समझ पाओगे। Which of the following is an example. अब देखो एग्जाम्पल पे हिट करो, क्योंकि आपको एक बार समझ आ गया क्या है नेम के लिए, तो एग्जाम्पल पे हिट करो। एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, तो example is basically New York City, golden retriever, piano, ये आपके अपने अपने जेन्युइन नेम है, लेकिन जॉन स्मिथ किसी का भी नाम हो सकता है, तो इसलिए इस वर्ड को हम लेकर के जाएंगे एक एक नेम के लिए। तो कई बार अगर आपसे पूछा जाए कि इस वर्ड को क्या हम नेम के फॉर्म में, मतलब इसका क्या हम यूज कर सकते हैं एज अ सिनोनिम या नेम को एज अ वर्ब यूज करना हो किसी को नाम देने के लिए, तो भी इस नेम के जो प्रोसेस होगा, जो इसका नाउन फॉर्म क्रिएट होगा, उसको भी हम लोग एपेलेशन बोलते हैं। ठीक है, चलिए और आगे मूव करें। What is the difference between an appellation and a nickname. अब देखो सवाल उसने पूछ लिया, इसीलिए मैंने कहा कि इसको थोड़ा सा हम लोग ध्यान से समझेंगे तो हमें समझ में आ जाएगा। हमने कहा कि what is the difference between an appellation and a nickname. So आप क्या आंसर दे रहे हो? नो नो नहीं, कुछ तो डिफरेंस होगा, इसीलिए है। An appellation is a formal name while a nickname is informal. भाई निकनेम तो हम किसी को भी हम दे सकते, बट हमने अभी आपको बताया कि प्रॉपरली किसी को एक नाम देना आपका जो होता है एपेलेशन कहलाता है। A nickname is a title while an appellation is a name. नहीं, ये तो टाइटल वाइटल तो नहीं होगा। An appellation is given to a place while a nickname is given to a person. तो ऐसी संबंध बातें हैं। जो सही आंसर है आपके पास क्या है, वो बी है। तो I think तीनों एग्जांपल से अब तो आपको क्लियर हो ही गया होगा कि एपेलेशन बेसिकली होता क्या है। An appellation is a formal name while nickname is an informal. तो एक फॉर्मल और एक इनफॉर्मल की कहानी है जो कि आपको यहाँ पे सुनानी है। What is the meaning of arrest, बताने की जरूरत है क्या आपको? नहीं नहीं, मतलब ऐसा कोई वर्ड तो नहीं मुझे लगता है कि इस वर्ड को आपको बताने की जरूरत है। To free someone from custody, to capture and detain someone, to release someone from prison, sentence. क्या करना भाई, पकड़ना है ना, तो कैप्चर करोगे और डिटेन करोगे, कैप्चर करोगे और डिटेन करोगे, रोक लोगे, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, अरेस्ट करना। Which of the following is an example of an arrest? Simple सा वर्ड था फिर भी, लेकिन मैंने आपको एग्जांपल दे दिया। बताए अरेस्ट का एग्जांपल क्या हो सकता है? A police officer stopping someone on the street to ask for directions, क्या ये हो सकता है? A person turning themselves into the police voluntarily, खुद ही आ गया। A person being handcuffed and taken into custody by the police, and a person being released from prison after serving their। तो सीधा सीधा आंसर है, क्योंकि अरेस्ट एक ऐसा वर्ड है जो कि आप कहीं ना कहीं उसके टच में रहते ही हैं। टच में रहने का मतलब ये नहीं कि आप समझ रहे हैं ना, अरेस्ट करने का मतलब देखा, पिक्चरों में देखा, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। क्या हो जाएगा? A person being handcuffed and taken into custody by the police, ठीक है। What is the difference between arrest and detention? अब देखिए दो शब्द आते हैं, एक हो गया अरेस्ट कर लेना और एक हो गया डिटेंशन। डिटेंशन, देखिए आंसर क्या है, ध्यान से देखिए, पहले पढ़िए और फिर इसका जवाब मुझे बहुत ही सही तरीके से दीजिए, ठीक है। आपने देखा कि जो रैली वगैरह होती है, जब बहुत सारे लोग रैली में आ जाते हैं तो पुलिस क्या करती है, बसों में सबको भर के ले जाती है।
रोकती है दो चार घंटे थाने में और उसके बाद रिलीज कर देती है। डिटेंशन में हम टेम्परेरी रोक लेते हैं, कोई चार्ज नहीं लगाते हैं, बस बस जो सिचुएशन है उस सिचुएशन को हैंडल करने के लिए रोका जाता है, उसको डिटेंशन बोलते हैं। लेकिन जब अरेस्ट करेंगे तो प्रॉपरली चार्ज लगेगा, क्राइम प्रूफ होगा और प्रॉपरली आप जो है वो क्राइम जो क्रिमिनल होगा उसको अरेस्ट किया जाएगा और उसको लेकर के जाया जाएगा। तो यहां पर क्या आंसर हो सकता है? नो डिफरेंस, ये आंसर नहीं होगा। An arrest involves taking someone into custody while detention is a temporary hold. हाँ बिल्कुल आंसर हो सकता है। Detention is formal charge while an arrest is not. नहीं, ये सब नहीं समझना है। An arrest can only be made with a warrant while detention can be made without one. Warrant ऐसी कोई बात है ही नहीं, यहाँ पर आपको सिंपल समझना है कि एक टेम्परेरी होता है जिसको हम कुछ टाइम के लिए लेकर चलते हैं और दूसरा कस्टडी में, तो कस्टडी के लिए आपको वारंट की रिक्वायरमेंट होती ही है। ठीक है, तो यहां तक हम काफी सारे वर्ड्स कवर कर चुके हैं, कुछ और वर्ड्स रह गए हैं जिन्हें हम लोग फिर नेक्स्ट आने वाली क्लासेस में कवर करेंगे। और फाइनली आपका जो लेटर ए है उसके लिए हम एक क्लास और लेंगे और उसके बाद फाइनली आपका लेटर ए पे आने वाले जितने भी वर्ड्स हैं आपके प्रीवियस ईयर पेपर से लेकर के आपके एक्सपेक्टेड एग्जाम्स तक, वो सारे के सारे, सारे पास्ट, प्रीवियस, सारे करंट और सारे एक्सपेक्टेड यानी कि पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर, तीनों ही वर्ड्स आपके यहाँ पे करेक्ट है। करना सिर्फ आपको ये है कि सीरीज को आपको एक बार ध्यान से देखना है, नोट्स बनाने हैं और यही आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा और यही आपके लिए फ्रूटफुल होगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.